दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, तेलंगाना में कांग्रेस को बड़ा झटका, बारह विधायक टीएसआर में शामिल। जी हाँ दोस्तों, तेलंगाना में कांग्रेस को बड़ा झटका लगता दिखाई दे रहा है। पार्टी के कुल 18 विधायकों में से 12 विधायक जल्द ही मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की पार्टी टीएसआर में शामिल होने की घोषणा कर सकते हैं। इस संबंध में उन्होंने तेलंगाना विधानसभा के स्पीकर से मुलाकात भी कर ली है। न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक तेलंगाना में 18 कांग्रेस विधायकों में से 12 ने विधानसभा अध्यक्ष से मुलाकात कर ली है और तेलंगाना राष्ट्र समिति विधायक दल की समिति में शामिल होने की अपील भी कर ली है। के चंद्रशेखर राव पिछले पांच वर्षों से वहां के मुख्यमंत्री हैं और उनकी लोकप्रियता दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। हाल ही में हुए लोकसभा चुनाव में उनकी पार्टी टीएसआर 17 में से 9 सीटें जीती थी। वहीं कांग्रेस एक, बीजेडी चार और एआईएमआईएम को एक सीटें मिली थी। आपको बता दें कि यदि इन विधायकों का अनुराग विधानसभा स्पीकर स्वीकार करते हैं तो विधानसभा के कांग्रेस की संख्या सिर्फ छह रह जाएगी। ऐसे में उसमें विपक्ष का भी दर्जा छीन लिया जाएगा। सूबे में असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम के सात विधायक हैं। एआईएमआईएम टीएसआर के साथ मिलकर के चुनाव लड़ रही है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भारतीय बिजनेसमैन में पाकिस्तान में लगवाए साठ हैंडपंप, बोले पुलवामा हमला के बाद। जी हाँ दोस्तों, भारत पाकिस्तान के बीच पनपे हालिया तनाव से प्रभावित हुए बिना दुबई के एक भारतीय बिजनेसमैन ने पाकिस्तान के दक्षिण पूर्व सिंध प्रांत में अत्यंत गरीब इलाके में करीबन साठ हैंडपंप लगवा दिए हैं। एक खबर के मुताबिक जोगिंदर सिंह सलारिया ने सोशल मीडिया के जरिए थरपकर जिले में दुर्दशा जानने के बाद स्थानीय सामाजिक कार्यकर्ताओं की मदद से वहां करीबन 60 हैंडपंप लगवा दिए हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि लोगों के लिए अनाज की बोरियां भी उन्होंने भिजवाई है। सलारिया उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राज्य अरब अमीरात में रह रहे थे और वहां पर उनका परिवहन का कारोबार है। उन्होंने कहा है कि फेसबुक और यूट्यूब जैसे सोशल मीडिया नेटवर्किंग के जरिए वह पाकिस्तान के सामाजिक कार्यकर्ताओं तक पहुंचे और उन्हें संपर्क साधा और फिर उनके लिए मदद की। आपको बता दें कि खलीज टाइम के मुताबिक सलारिया ने कहा है कि पुलवामा हमला के बाद से जब भारत पाकिस्तान के बीच तनाव था तब वहां यह काम कर रहे थे।
दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों।
मैप में देख सकते हैं लाइव नेटवर्क कवरेज की जानकारी, जल्द ही शुरू होगी इसकी सुविधा। जी हां दोस्तों, अभी तक आप अपने मैप पर नोटिफिकेशन, दूरी और किराए से लेकर के कई तरह की सुविधाएं प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन अब इस सारी गुणवत्ता के अलावा आप मैप पर नेटवर्क कवरेज की सुविधा भी प्राप्त कर सकेंगे। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी ट्राई ने उम्मीद जताई है कि अब अपने मैप पर देश भर के लाइव नेटवर्क कवरेज की सूचना भी प्राप्त कर सकते हैं। ट्राई की वेबसाइट के मुताबिक अगले कुछ सप्ताह में लाइव नेटवर्क कवरेज की सुविधा शुरू हो जाएगी।
एक अधिकारी ने बताया कि इस मानचित्र के जरिए ग्राहक किसी भी जगह पर अपने दूरसंचार सेवा प्रदाता के नेटवर्क कवरेज के परिणाम की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ट्राई ने इस सुविधा को पूरे देश में शुरू करने के लिए कई एक कंपनी से करार किया है। आपको बता दें कि ट्राई के चेयरमैन आर एस शर्मा ने बताया कि नेटवर्क कवरेज के मानचित्र से पूरे देश में पता चल लगाया जा सकता है कि किस नेटवर्क क्षेत्र में वहां पर नेटवर्क है या वहां पर नेटवर्क की कमी है। उन्होंने कहा है कि नियामक हमेशा सेवा की गुणवत्ता को लेकर के चिंतित रहती है। इसके लिए दूरसंचार कंपनियों की ओर से दी जा रही सेवा की गुणवत्ता पर कड़ी नजर रखी जा रही है। आपको बता दें कि पिछले साल सीमित स्तर पर ट्राई ने नेटवर्क कवरेज के मानचित्र पर बीटा संस्करण शुरू किया था। इसके तहत ऐसी सुविधा दिल्ली समेत केवल दो दूरसंचार सर्किल में भी उपलब्ध थी, लेकिन अब 100 से अधिक शहरों को कवर किया जाएगा। इसके अलावा हाईवे और रेल मार्ग को भी कवर किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, नेताओं की बयानबाजी से कांग्रेस आलाकमान नाराज, गहलोत के खिलाफ बोलने वाले विधायक को नोटिस। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव के बाद राजस्थान में कांग्रेस विधायक की एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी पर पार्टी आलाकमान ने नाराजगी जताई है। पार्टी ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के खिलाफ बोलने वाले विधायक को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया है और प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे ने कांग्रेस जनों के आवश्यक बयानबाजी से बचने को कहा है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव और प्रदेश प्रभारी पांडे ने एक बयान में कहा है कि राज्य के कांग्रेस जनों में अपील की है कि वर्तमान परिप्रेक्ष्य में पार्टी कार्यकर्ताओं के बीच उत्पन्न विषम परिस्थितियों के कारण लक्ष्य को भ्रमित नहीं होना चाहिए और हम सब के लिए पार्टी हित स्वहित के लिए सर्वोपरि होना चाहिए। उन्होंने कहा है कि पिछले दिनों में कुछ ऐसी घटनाएं संज्ञान में आई है जिसमें से पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को नुकसान पहुंचा है। पार्टी नेताओं की आवश्यक बयानबाजी से बचने के लिए सलाह देते हुए उन्होंने कहा है कि सभी कांग्रेस जनों का दायित्व है कि वे अनुशासित रहे और ऐसा कोई आचरण और वक्तव्य सार्वजनिक तौर पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तरीके से मीडिया और सोशल मीडिया के माध्यम से व्यक्त न करें जिससे लगे कि कोई व्यक्ति निहित स्वार्थ पार्टी के लिए नुकसान पहुंचा रहा है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने हाल ही में एक इंटरव्यू में कहा था कि प्रदेश अध्यक्ष सचिन पायलट को कम से कम जोधपुर सीट पर पार्टी की हार की जिम्मेदारी तो लेनी चाहिए, क्योंकि वे वहां शानदार जीत का दावा नहीं कर रहे थे। इसके बाद से गहलोत और पायलट के समर्थक खुलकर अलग अलग बयानबाजी करने लगे। आपको बता दें कि विधायक मीणा को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया है, जिसमें से पार्टी के एक वरिष्ठ पदाधिकारी ने इसकी पुष्टि की है। पार्टी सूत्रों के अनुसार लोकसभा चुनाव में हार के कारण हार का ठीकरा एक दूसरे पर फोड़ने के प्रदेश नेताओं का बयान में आलाकमान नाराज। प्रदेश प्रभारी पांडे का बयान और विधायक मीणा को नोटिस दिया जाना इसी का एक संकेत है। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। दोस्तों होम और कार लोन सस्ता होने की उम्मीद बढ़ी है। आरबीआई के रेपो और रिवर्स रेपो रेट में कटौती की है। जी हां दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से चालू वित्त वर्ष 2019 और 20 के दूसरे द्विमासिक मौद्रिक समीक्षा नीति का ऐलान किया गया है। आरबीआई ने रेपो और रिवर्स रेपो रेट में 25 बेसिस पॉइंट की कटौती करने की घोषणा की है।
रेपो रेट घटकर के अब पांच दशमलव सात पांच प्रतिशत और रिवर्स रेपो रेट घटकर के पांच दशमलव पांच जीरो प्रतिशत हो गया है। इस कटौती के बाद बैंकों पर कर्ज की दरें कम करने का दबाव बढ़ेगा, यानी आने वाले दिनों में होम और कार लोन की दरों में कमी हो जाएगी। आरबीआई ने ब्याज दरों की कटौती के साथ वित्त वर्ष 2019 और 20 के लिए जीडीपी ग्रोथ अनुमान में भी कटौती की है। पहले सात दशमलव दो प्रतिशत ग्रोथ का अनुमान था, जिसे अब घटाकर के सात प्रतिशत कर दिया गया है। आपको बता दें कि वित्त वर्ष 2018 और 19 की चौथी तिमाही में आर्थिक विकास दर पांच साल के निचले स्तर पर आ गई थी, जिसके चलते रिजर्व बैंक की ओर से ब्याज दरों में कटौती की गुंजाइश और आरबीआई की दरें घटाई गई है। एमपीसी के पिछले दो बैठकों में भी पॉलिसी रेपो रेट चौथाई फीसदी कटौती की चुकी है। आपको बता दें कि विश्व बैंक में आने वाले दिनों में भारतीय अर्थव्यवस्था को लेकर के सकारात्मक रिपोर्ट देगी। विश्व बैंक के अनुसार अगले तीन वर्ष तक भारत की आर्थिक वृद्धि दर सात दशमलव पांच जीरो प्रतिशत रह सकती है। उसने कहा है कि महंगाई रिजर्व बैंक के लक्ष्य के नीचे है, जिससे मौद्रिक नीति सुगम रहेगी। इसके साथ ही ऋण की वृद्धि दर में मौजूद होने के निजी उपयोग या निवेश की फायदा होगा। आपको बता दें कि आरबीआई मौजूदा वित्त वर्ष की दूसरी मौद्रिक समीक्षा नीति की आज घोषणा की है। रिवर्स रेपो रेट फरवरी में दो बार रेपो रेट के कुल मिलाकर के अब तक जीरो दशमलव पांच जीरो फीसदी कटौती कर चुका है। मौजूदा समय में रेपो रेट छह फीसदी है। केंद्रीय बैंक वाणिज्यिक मंत्री को इस दर पर एक दिन के लिए धन उधार देता है। नीतिगत दर से कमी के बावजूद बैंकों ने कर्ज की दर को औसतन केवल जीरो दशमलव जीरो पांच फीसदी तक की कटौती की है। रिपोर्ट में कहा गया है कि नीतिगत दर में कटौती के असर का धीमा होना हमारे इस तर्क पर महत्वपूर्ण आधार है और रिजर्व बैंक जून में नीतिगत दरों को वर्तमान स्तर पर बनाए रखेगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है मोदी को जिताने वाले वोटरों पर मायावती का तंज, दिया बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, बसपा अध्यक्ष मायावती ने बेरोजगारी शीर्ष पर और विकास दर न्यूनतम होने संबंधित आधिकारिक आंकड़ों के हवाले से केंद्र में मोदी सरकार को फिर से जिताने वाले गरीबों और बेरोजगारों पर तंज कसते हुए कहा है कि अब पछताने से क्या होगा जब चिड़िया चुग गई खेत। मायावती ने ट्वीट करके कहा है कि श्रम मंत्रालय ने लोकसभा चुनाव के बाद अब अपने डाटा से बुरी खबर से प्रमाणित कर दिया है कि देश में बेरोजगारी की दर पिछले 45 वर्षों से सबसे अधिक 6.1 प्रतिशत हो चुकी है, परंतु गरीबी और बेरोजगारी के शिकार करोड़ों लोगों को अब पछताने से क्या होगा जब चिड़िया चुग गई खेत। उन्होंने देश की विकास दर कम करने पर न्यूनतम स्तर पर पहुंचने के बारे में कहा है कि देश के लिए यह अच्छी खबर नहीं है कि भारत में आर्थिक विकास की दर घट करके 5.8 पर आ गई है, जो बहुत नीचे है। मायावती ने उनकी कृषि वजह विकास दर से घटने से बताते हुए कहा है कि सकल घरेलू उत्पाद विकास की यह दर कृषि और फैक्ट्री उत्पादन में भारी गिरावट का परिणाम है। पहले से ही कर्ज माफी त्रास देश की गरीब जनता के जीवन का सही कल्याण कैसे होगा। दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे।
हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है
बॉक्स ऑफिस कलेक्शन, पहले दिन ही की इतने करोड़ की कमाई salman khan की फिल्म। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड के सुपरस्टार salman khan की फिल्म भारत 5 जून को रिलीज हो गई है। salman khan के फैंस इस दिन को लेकर के काफी एक्साइटेड है। ऐसे में कहा जा रहा है कि salman khan की अच्छी कमाई कर सकती है। आपको बता दें कि ट्रेड एनालिटिक्स सुमित कादेल के अनुसार भारत ने सुबह शोज की अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। उन्होंने बताया कि सुबह के शोज 6 से लेकर के 70% तक भरे हुए थे। सुमित ने पहले दिन की कमाई 35 से लेकर के 40 करोड़ रुपए की कमाई का अनुमान बताया है। आपको बता दें कि तरुण आदर्श की रिपोर्ट के मुताबिक भारत फिल्म इंडिया में 4700 स्क्रीन पर रिलीज हुई और वर्ल्ड वाइड फिल्म 6000 से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज हो गई है। आपको बता दें कि भारत साउथ कोरियाई film ode to my father पर आधारित है। भारत फिल्म में एक ऐसे आम इंसान की कहानी को दिखाया गया है
जो अपने जीवन में कई तरह के पड़ाव को पार करता है।